अक्सर हमारे घरों में या तो चावल बच जाते हैं या फिर चावल ज़्यादा ही बन जाते हैं, थोड़ा बहुत तो चावल बच ही जाते हैं। तो इन चावलों का हम क्या करें? तो उन्हीं चावलों से आज हम एक अच्छी सी टेस्टी सी रेसिपी बनाएंगे। तो हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम बचे हुए चावलों को फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करना और रेसिपी देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो यहाँ पर मेरे सुबह के थोड़े से चावल बच गए हैं, आज इन्हीं चावलों को हम फ्राई करेंगे। तो यहाँ पर मैंने दो बड़े प्याज लिए थे जिनको मैंने लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया था और चार पांच मैंने हरी मिर्च ली है, इनको भी लंबे लंबे टुकड़ों में काट लिया है और पाँच छः मैंने यहाँ पर टमाटर लिए हैं, इनको भी छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने काट लिया है। तो हमें यहाँ पर टमाटर ज़्यादा लेने हैं, तो आपके पास जितने भी टमाटर हो आप ले सकते हो। टमाटरों का टेस्ट इसमें बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। और यहाँ पर मैंने एक चम्मच ऑयल डाला है और उसके बाद में मैंने यहाँ पर जीरा डाला है। जीरे को हम चटकने देंगे। आप चाहो तो यहाँ पर रिफाइंड या घी भी डाल सकते हो, पर, पर हमें ध्यान ये रखना है कि इसको हमें अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर कटी हुई प्याज डाल दी है और साथ ही में मैंने इसमें हरी मिर्च डाल दी है। इसके बाद हमें इसको अच्छी तरह से चला लेना है और प्याज को हल्का सा ब्राउन होने तक भूनना है। बहुत से घरों में तो होली पर भी चावल बनाए जाते हैं तो वो भी बच जाते हैं, तो उनको आप इस तरह से फ्राई कर सकते हो। और इसमें हमने जो हरी मिर्च लंबे लंबे टुकड़ों में काट कर डाली है, ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती हैं जब चावलों में पड़ी हुई होती हैं और इनसे टेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। तो यहाँ पर हमारी प्याज देखिए हल्की सी ब्राउन होने लग गई है। हमें इस तरह से ही इसको करना है, ज़्यादा नहीं जलाना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर जो काट कर टमाटर रखे थे उनको इसमें डाल दिया। टमाटरों को भी हमको सॉफ्ट होने तक पका लेना है। और अगर फ्रेंड्स आपने इस तरह से चावल फ्राई कर लिए तो आप चावलों को बचा बचा कर रखने लगेंगे और बाद में इनको आप फ्राई करके खाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारे टमाटर भी सॉफ्ट होने लग गए हैं और इनको मैंने दबा दबा कर इस तरह से इनको हमें कर लेना है, जिससे कि बच्चे भी आसानी से इनको खा सकें, क्योंकि बच्चे ज़्यादातर हैं टमाटर खाने में नानुकुर करते ही हैं। तो इस तरह से अगर आप बनाओगे तो बच्चे आराम से खा लेंगे।
अब मैंने यहाँ पर डाला है आधा चम्मच गरम मसाला। उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक और थोड़ी सी वन चौथाई के लगभग मैंने लाल मिर्च पाउडर भी इसमें डाला है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और अब कोई सा भी मसाला हम यहाँ पर नहीं डालेंगे और इनको अच्छी तरह से हम मिक्स करने के बाद पका लेंगे। थोड़ा सा और हमें पकाना है। तो यहाँ पर देखिए काफ़ी अच्छी तरह से मैंने इनको पका लिया है और टमाटर भी अच्छी तरह से सॉफ्ट हो गए हैं। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ चावल, जो बचे हुए चावल थे उन्हें इसमें डाल लेना है और अब हम इनको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे, जिससे कि अच्छी तरह से हमारे टमाटर वगैरह जो भी हमने इसमें सब्जियाँ डाली हैं वो अच्छी तरह से मिल जाएं और मसाले भी अच्छी तरह से इसमें मिल जाएं। तो ये खाने में तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, एक बार बनाकर इनको ज़रूर देखिए। टमाटर राइस खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और टमाटरों से इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। एक बार इनको इस तरह से फ्राई करके देखें तो लोग बहुत ही ज़्यादा तारीफ़ करेंगे और सब लोग इसको चावल को बचा के रखेंगे और बाद में फ्राई करेंगे। बच्चे तो इसको बहुत ही ज़्यादा पसंद करेंगे और इससे जो बच्चे टमाटर भी नहीं खाते होंगे वो भी बहुत ही आसानी से टमाटर खा लेंगे। तो यहाँ पर देखिए कितने अच्छी तरह से हमने चावलों को फ्राई कर लिया है। अब हम इनको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो बहुत ही जल्दी से हमारे यहाँ पर चावल फ्राई भी हो जाते हैं और खाने में तो टेस्टी लगते ही हैं ये। गर्मा गर्म खाएं तो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया ये आपको लगेंगे। एक बार बनाकर और गरम गरम खा के ज़रूर देखिए। तो यहाँ पर देखिए मैंने चावलों को कर लिया है फ्राई और बहुत ही ज़्यादा ये दिखने में भी यम्मी लग रहे हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट के साथ फ्रेंड दोस्तों को शेयर करना मत भूलना। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.